इस दुनिया में अभी बहुत कुछ दरकार है। लोकतंत्र बचाओ के साथ साथ कोई भीगी आवाज़ अभी भी उठती है। थोड़ा प्रेम भी बचा लेना चाहिए। थोड़ी करुणा और उदार होने की थोड़ी गुंजाइश हमेशा बची रहनी चाहिए। ऐसे में एक तस्वीर कौंधती है sri lanka से। वही sri lanka जिसकी सत्ता उलझी हुई है, राष्ट्रपति भाग चुका है और देश को बचाने की ललकार लिए भीड़ सड़कों पे है। तस्वीर में एक चुंबन है, Kiss कहते हैं अंग्रेजी में। ये चुंबन किसी ऊंची जगह पे घट रहा है। एक पार्टनर हेलमेट पहने है और एक पार्टनर का सिर बैरंग है। दोनों के होठ जुड़े हुए हैं। नीचे खड़ी भीड़ उन्हें देख रही है। सिर उचकाए तल्ख धूप के सिलौटे में प्रेम के इस निर्दोष क्षण को समझती हुई भीड़। इस भीड़ में कुछ लोग होंगे जो कोफ्त में होंगे, कुछ लोग कुंठा में होंगे, कुछ लोग गुस्से में। कुछ लोग देखकर सोच रहे होंगे कि ये दोनों चूम रहे लोग कितने अच्छे हैं। कुछ लोग देखकर ये भी सोच रहे होंगे कि ये दोनों चूम रहे लोग बस एक फ़ोटो खिंचाने और वायरल होने का बहाना ढूंढ रहे हैं। क्यों न सोचें ऐसा। इंस्टा रील के जाबड़ सुर्ख समय में जब बादाम कच्चा हो सकता है, पसूड़ी फैल सकता है, मूसेवाला की हत्या के बाद लोग उसके गाने खोज कर सुन सकते हैं, तो कुछ भी ऐसा थोपा हुआ क्यों नहीं हो सकता। लेकिन किस करते हुए दिखना ही क्या कम है? एक अदद चुंबन घटित कर देना और उसे इंटरनेट पे दर्ज कर देना, ये मानवता का एक और बड़ा कदम है। प्रदर्शन के बीच सरेआम चुम्मा ले लेना, ये इतना ही निर्दोष है जैसे किसी का अपनी सरकार से सवाल पूछ लेना। ये उतना ही सहज है जैसे किसी का अपने नोट पर लिख देना सोनम गुप्ता बेवफा है। उतना ही सौम्य और प्रेमाग्रह से भरा हुआ जैसे कवि आलोक धनवा की कविता या गाड़ी चलाते आया हुआ कोई ख्याल जिसमें हम अपने जीने का कुछ हिस्सा सोच जाते हैं। इस दुनिया को ऐसा ही तो होना चाहिए। सवाल पूछने वाले सवाल पूछकर सकुशल घर चले जाएं और रोज़ बिना किसी चिंता के सोएं। प्रेम करने वाले इतने सहज हों कि उन्हें ये भान होता रहे कि वो प्रेम से कोई भी आग्रह कर सकते हैं, किसी भी यातना के पार खड़े हो सकते हैं, एक अदद जीवन जी सकते हैं, अकेले में हंस सकते हैं, ये सोचकर कि डरने का कोई लाभ नहीं।